हेलो, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बेहतर होंगे। मैं Sudhakar Singh study with Sudhakar channel में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। आज जो हमारा टॉपिक है, जो मैंने लिया है, वो प्राचीन इतिहास का टॉपिक है। और प्राचीन इतिहास में अगर बात किया जाए तो वैदिक काल से संबंधित बातों को मैंने चर्चा के लिए उठाया है। यहाँ पर इसकी चर्चा के लिए मैंने एक पीडीएफ फाइल आपके सामने रखी है, जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रही होगी। इस पीडीएफ फाइल के माध्यम से ही मैं चर्चा करूँगा, तो मेरी बातों को सुनते रहिएगा थोड़ा सा। और वैदिक काल से संबंधित जो पीडीएफ फाइल आपके सामने दिखाई दे रही है आपकी स्क्रीन पर, उसे ध्यान से देखते रहिएगा। इसमें केवल वही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लिए गए हैं जो आपके लिए ज़रूरी है, किसी भी एग्ज़ाम में कंटिन्यू आते हैं और लगातार चर्चा का विषय बना रहता है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले अगर हम वैदिक काल की चर्चा करते हैं तो वैदिक काल की चर्चा में यहाँ पर देखा जाए तो ये ऐसा माना जाता है कि ऐतिहासिक युग की सबसे बेहतर शुरुआत वैदिक काल से ही मानी जाती है, क्योंकि इसी समय पर्याप्त मात्रा में हमारे सामने पुरातात्विक और साहित्यिक दोनों तरह के साक्ष्य उपलब्ध रहते हैं। इसलिए सही मायने में अगर इतिहास की शुरुआत देखी जाए तो आपका वैदिक काल से कही जा सकती है। वैदिक काल को सामान्य रूप में दो भागों में बांटा जाता है, पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। पूर्व वैदिक काल का जो सामान्य रूप से टाइम पीरियड है वो 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक माना जाता है, जबकि उत्तर वैदिक काल का जो टाइम पीरियड है वो 1000 ईसा पूर्व से लेकर के 600 ईसा पूर्व तक माना जाता है। वैदिक शब्द संस्कृत के वेद शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है ज्ञान। बिल्कुल याद रखिएगा कि वैदिक शब्द का सामान्य रूप से जो अर्थ है वो वेद शब्द से निकल के आया है, जिसका अर्थ है ज्ञान। इसके बाद अगर बात करते हैं तो आर्य वैदिक सभ्यता के निर्माता माने जाते हैं, यानी कुल मिलाकर के अगर वैदिक सभ्यता की बात किया जाए तो वैदिक सभ्यता में सबसे ज़्यादा अधिक रोल है अगर किसी का तो वो है आर्यों का, और आर्य ही इसके निर्माता माने जाते हैं। और आर्य का अर्थ होता है श्रेष्ठ। यहाँ श्रेष्ठ से शब्द किसी जाति से नहीं होकर के कि सामान्य रूप में अगर बात किया जाए तो भाषा समूह से था। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि भाषा समूह से ही आपका यह माना जाता था, तो ये आपको ध्यान रखना है सामान्य रूप में। इसके बाद आर्यों का जो मूल निवास स्थान था, इसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा विद्वानों में मतभेद है और लगातार विवाद चलता रहता है। तो अगर उस मतभेद को लेकर के हम केवल मेन मेन पॉइंट्स पर आएँ तो कुछ लोग तो यह मानते हैं कि जो आर्य हमारे देश में आए वो जर्मनी, हंगरी, दक्षिणी रूस आदि क्षेत्रों से चल कर के आए और फिर भारत में यानी आर्यावर्त में निवास किए। कुछ लोगों का ऐसा मत है कि यूरेशिया या अल्पस पर्वत के पूर्वी भाग से आए, और क्योंकि वहाँ पर पशुओं और वृक्षों की समानता एक जैसी दिखाई देती है, इसलिए वो कहते हैं कि वहाँ से चल कर के आए।
जर्मन विद्वान मैक्स मूलर काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, वो कहते हैं कि मध्य एशिया बैक्ट्रिया से चल करके ही आर्य भारत में प्रवेश करते हैं। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो भारत में कुछ लोगों का ऐसा है कि पश्चिमी एशिया से चल करके आए। भाषाओं के आधार पर ज़्यादातर ये विद्वान मत देते हैं, लेकिन आपसे एग्ज़ाम में जो पूछा जाने वाला है, कई बार एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है, वो यह है जो आपको सामान्य रूप में बिल्कुल ध्यान रखना है, वो इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा कि बाल गंगाधर तिलक ने क्या माना है या दयानंद सरस्वती ने क्या माना है। तो मैंने मार्क किया है, इसको ध्यान रखना है आपको कि बाल गंगाधर तिलक की अगर बात किया जाए तो ये कहते हैं कि जो आर्य हमारे यहाँ आए वो आर्कटिक या उत्तरी ध्रुव से आए। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसे बिल्कुल भी नहीं भूलना है, आपको ध्यान रखना है कि बाल गंगाधर तिलक क्या मानते हैं कि आर्कटिक या उत्तरी ध्रुव से आए, जबकि दयानंद सरस्वती मानते हैं कि तिब्बत से चल कर के हमारे यहाँ आर्य आते हैं। डी एस त्रिवेदी एक विद्वान हुए हैं, इतिहासकार हुए, उन्होंने कहा अफगानिस्तान या देविका प्रदेश से आए हैं। डी आर कल्ला कहते हैं कश्मीर या हिमाचल प्रदेश से आए हैं। इसके बाद संपूर्णानंद एवं ईशीदास कहते हैं सप्तसैंधव प्रदेश से आए हैं। इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अगला पॉइंट है वो आपको याद रखना है गंगानाथ झा का। That is the most important points आपको याद रखना है कि गंगानाथ झा कहते हैं कि ब्रह्मर्षि प्रदेश या गंगा यमुना दोआब से चल करके ही आपके जो आर्य थे वो भारत में प्रवेश किए हैं। इसके बाद अगर हम भौगोलिक विस्तार पर चर्चा किए करें तो भौगोलिक विस्तार को लेकर के काफ़ी ज़्यादा मतभेद है। मतभेद के साथ साथ वर्तमान में अगर उनके वजूद को देखा जाए, सिंधु घाटी सभ्यता उसके बाद के विकास को देखा जाए तो ऐसा माना जा सकता है कि सिंधु नदी के क्षेत्र उसके चारों तरफ ही आर्य निवास करते थे। लेकिन फिर भी अगर माना जाए तो सामान्य रूप में यह कहा जा सकता है कि वेदों के आधार पर यह कह सकते हैं कि पूर्व वैदिक काल में अफगानिस्तान, सप्तसैंधव प्रदेश और ब्रह्मावर्त क्षेत्र यानी कुरुक्षेत्र का जो प्रदेश है, इन सारे क्षेत्रों में विद्वान यह मानते हैं कि यहाँ पर आर्य निवास करते थे। आगे चल करके अगर उत्तर वैदिक काल की बात किया जाए तो इस काल में आर्यों का विस्तार और दिशा विस्तार पूरब की ओर होता गया और काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से उल्लेख होता गया, जिसका अगर साक्ष्य की बात किया जाए तो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में इसका साक्ष्य मिलता है। और यह कहा गया कि बिहार के गंडक और सदानीरा या सदानीरा नदी तक आर्यों का भी निवास बन गया। ये ध्यान रखिएगा कि इसमें क्या कहा गया कि आगे चल कर के यह कहा गया कि जो आर्य थे वो सदानीरा नदी या बिहार के गंडक नदी तक क्षेत्र में फैल गए। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगर बात करते हैं तो और काफ़ी विद्वान इस पर चर्चा करते हैं। जस्ट इसके बाद अगला पॉइंट अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात किया जाए तो आर्य सर्वप्रथम अफगानिस्तान एवं सप्त सैंधव प्रदेश मुख्य रूप से पंजाब में बसे। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि आर्य सबसे पहले कहाँ बसे, तो पंजाब के क्षेत्र में बसे हैं। जो आपको याद रखना है कि या तो अफगानिस्तान के क्षेत्र में बसे हैं या तो पंजाब के क्षेत्र में बसे हैं। फिर पूरब की ओर बढ़ते चले गए और वैदिक काल के अंत तक ये ब्रह्मावर्त या कुरुक्षेत्र तक विस्तार हो जाता है इनका, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो सबसे पहले कहाँ निवास किए? ये पंजाब में, अफगानिस्तान के क्षेत्रों में निवास किए। आपके अगर ऋग्वेद में चर्चा की जाए तो ऋग्वेद में अफगानिस्तान की चार नदियों का काफ़ी ज़्यादा उल्लेख मिलता है, महत्वपूर्ण नदियाँ मानी जाती हैं। वो चार नदियाँ कौन कौन सी थी, इनका नाम ज़रूर याद रखिएगा आप। जैसे कि ऋग्वेद में अफगानिस्तान की चार नदियों का उल्लेख है, जैसे कुभा, काबुल, क्रमु, कुर्रम, गोमती, गोमल, स्वास्तु, स्वात आदि नदियों का उल्लेख यहाँ पर मिलता है। ये आप ध्यान रखिएगा। मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, ये वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। इसमें ये जो मेरी नोट्स हैं, ये प्रिंटेड नोट्स हैं, मेरे द्वारा पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट की गई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स है और केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर मैं चर्चा कर रहा हूँ जो आने वाले काफ़ी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, जैसे कि आपका UP SI हो गया, UP POLICE हो गया, खास करके खंड शिक्षा अधिकारी हो गया, UP RO ARO हो गया, UP PCS prelims 2020 हो गया। इन सारी चीज़ों को लेकर के अन्य सभी एग्ज़ाम के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसे बिल्कुल स्किप मत करिएगा और वीडियोस को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। तो ऋग्वेद में जैसा कि मैं चर्चा कर रहा था कि चार नदियों का उल्लेख है। चार नदियों की अगर बात किया जाए तो कौन कौन सी? कुभा यानी कालू आ, काबुल, क्रमु यानी कुर्रम, गोमती, गोमल, स्वास्तु, स्वात आदि का उल्लेख मिलता है। तो ये चार नदियों का उल्लेख है, चारों के नाम ज़रूर याद रखिएगा। कौन कौन सी, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कुभा, क्रमु, गोमती, स्वास्तु। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं तो ऋग्वेद में ही सप्त सैंधव प्रदेश का वर्णन है, जिसके तहत सात नदियों की चर्चा यहाँ पर मिलती है। सात नदियों में अगर बात किया जाए तो पंचनद का क्षेत्र है, जो ज्योग्राफी में आप पढ़ ही रहे हैं या पढ़ेंगे मेरे द्वारा। पंचनद की अगर बात किया जाए तो पंचनद में आपका झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज ये नदी आती हैं। इसके बाद अगर बात किया जाए तो सिंधु और सरस्वती यानी पाँच और दो सात, इन सात नदियों का उल्लेख आपको मिलता है। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि प्राचीन समय में इन नदियों के नाम क्या थे। जैसे झेलम को वित वितस्ता कहा जाता था, चिनाब को अश्किनी कहा जाता था, रावी को पुरुषणी कहा जाता था और सतलज को सुतुद्री, व्यास को विपाशा के नाम से जाना जाता था। तो ये बिल्कुल ध्यान रखना है कि झेलम, वितस्ता, चिनाब, अश्किनी और रावी, पुरुषणी, सतलज, सुतुद्री और व्यास को विपाशा के नाम से जाना जाता था। That is a most important point, इसे बिल्कुल भी आपको नहीं भूलना है, याद रखिएगा। ये पॉइंट आपको हमेशा एकदम दिमाग में बिठा के रखना है।
जस्ट इसके बाद अगर बात किया जाए तो ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा बार उल्लेख अगर किसी नदी का हुआ है तो सिंधु नदी का हुआ है। जैसा कि मैंने चर्चा के दौरान आपको बताया भी कि ज़्यादातर आर्य जो थे वो सिंधु नदी या उसकी सहायक नदियों के किनारे फैले हुए थे, तो इस कारण से सबसे ज़्यादा सिंधु नदी का उल्लेख मिलता है। सरस्वती नदी को सबसे ज़्यादा पवित्र नदी के रूप में यहाँ पर उल्लेख किया गया है। उस समय अगर देखा जाए तो सरस्वती नदी महत्वपूर्ण नदी मानी जाती थी, पवित्र नदी मानी जाती थी। और ऐसा भी कहा जाता है कि प्राचीन समय में प्रयाग भूमि में, यानी प्रयागराज जो वर्तमान में है, प्रयाग भूमि तीन नदियों का संगम था जिसमें गंगा, यमुना और सरस्वती थी। हालाँकि अब सरस्वती विलुप्त प्राय है, फिर भी कहा जा सकता है कि इन तीन नदियों का संगम प्रयाग में मौजूद था। तो सरस्वती सबसे पवित्र नदी मानी गई। इसके बाद अगर बात करते हैं तो गंगा नदी का केवल और केवल एक बार उल्लेख है। अगर आप यूपी का एग्जाम देने जा रहे हैं तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा कि गंगा नदी का केवल ऋग्वेद में एक बार उल्लेख किया गया है, बिल्कुल भी नहीं भूलना है। इसके बाद अगर बात करते हैं तो ऋग्वेद में ही हिमालय पर्वत की एक मोजवंत चोटी का उल्लेख काफ़ी ज़्यादा मिलता है और सोम वनस्पति यहाँ पर पाई जाती है, ऐसा उल्लेख किया गया है। तो इसे भी ध्यान रखना है कि मोजवंत चोटी और सोम वनस्पति का उल्लेख यहाँ पर है। आगे चलते हैं। आगे अगर हम चलते हैं तो वैदिक साहित्य और वैदिकोत्तर साहित्य की चर्चा की गई है। यहाँ पर चार वेद, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद ये वैदिक साहित्य के रूप में जाने जाते हैं। वैदिकोत्तर का मतलब वैदिक के उत्तर या वैदिक के बाद के साहित्य में अगर चर्चा किया जाए तो छह वेदांग हैं, चार उपवेद हैं, स्मृतियाँ हैं, पुराण हैं, महाकाव्य हैं। इन सभियों को, सभी ग्रंथों को या साहित्य को वैदिकोत्तर साहित्य में रखा गया है। अब अगर हम वैदिक साहित्य की चर्चा करें तो वैदिक साहित्य के अन्य नाम जैसे वैदिक संहिता, श्रुति साहित्य, अपौरुषेय आदि ये सारी चीज़ें हैं। और चार वेदों में अगर बात करें तो ऋग्वेद पूर्व वैदिक काल का, पूर्व वैदिक काल तथा अन्य तीन वेद सामवेद, यजुर्वेद एवं अथर्व उत्तर वैदिक काल से संबंधित है। ठीक है, यानी यहाँ पर ध्यान रखना है कि ऋग्वेद जो है पूर्व वैदिक काल से संबंधित है, बाकी अन्य उत्तर वैदिक काल से संबंधित है। ठीक है, सबके से बाद का अगर वेद कोई है तो वो अथर्ववेद है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब ऋग्वेद को सबसे प्राचीन ग्रंथ माना गया है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो देवताओं की स्तुतियों और भक्ति प्रधान गीत से संबंधित चीज़ें हैं, यानी श्लोक और इन सब पर चर्चा की गई है। जबकि अगर सामवेद की चर्चा की जाए तो सामवेद में वही ऋग्वेद के ही मंत्रों को गायन शैली में रखा गया है। ये आपको ध्यान रखना है कि ऋग्वेद के मंत्रों को ही गायन शैली में सामवेद में रख दिया गया है। यजुर्वेद यज्ञ से संबंधित कर्मकांड से संबंधित है। अथर्ववेद में जादू टोना, शाप, वशीकरण और इसके अलावा अगर बात किया जाए तो जड़ी बूटियों यानी आयुर्वेद से संबंधित है अथर्ववेद, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आगे चलते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट यहाँ पर है ये आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर अगर हम चर्चा करते हैं खास करके तो ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है, ये आपको चर्चा के दौरान ये ज़रूर ध्यान रखना है कि वेद के अगर उच्चारणकर्ता की बात किया जाए तो ऋग्वेद का उच्चारणकर्ता होता या होत्र कहलाता था, सामवेद का उच्चारणकर्ता उद्गाता के नाम से जाना जाता था। यजुर्वेद के उच्चारणकर्ता को हम पुरोहित या अर्ध कहते थे, जबकि अथर्ववेद के उच्चारणकर्ता को ब्रह्मा के नाम से जाना जाता था। तो याद रखिएगा, ब्रह्मा जो है अथर्ववेद के उच्चारणकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। इसके बाद ऋग्वेद में अगर देखते हैं तो कुल दस मंडल, दस सौ अट्ठाईस सूक्त और ग्यारह हज़ार मंत्र हैं लगभग, ऐसा माना जाता है। और इसके बाद जो अगला पॉइंट है वो याद रखना है आपको कि इसी ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र और दसवें मंडल में वर्ण व्यवस्था का प्रावधान किया गया था, उल्लेख किया गया है। यानी तीसरा मंडल जो गायत्री मंत्र से संबंधित है, दसवां मंडल अगर बात करें तो वर्ण व्यवस्था से संबंधित है, ठीक है। जस्ट इसके बाद बात करते हैं ऋग्वेद की व्याख्या जो है सहयोगी परिशिष्ट आदि के रूप में ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद आदि ग्रंथ का विस्तार किया गया। ब्राह्मण में कर्मयोग की, आरण्यक में रहस्यवाद की तथा उपनिषद में ज्ञान योग की चर्चा है, ये भी पढ़ लीजिएगा एक बार। इसके बाद बात करते हैं उपनिषद। उपनिषद को वेदांत कहा जाता है। उपनिषद का मतलब होता है गुरु के समीप आकर के बैठना, यानी गुरु के समीप अगर आकर के आप ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसी को हम कहते हैं उपनिषद। एक बार पीछे में उपनिषद का अर्थ पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा गुरु के समीप आकर बैठने को, ज्ञान प्राप्त करने को ही उपनिषद कहा जाता है। इसका मूल जो विषय है वो दर्शन है। इसमें वैदिक कर्मकांडों की आलोचना भी की गई है। और अगर उपनिषदों की संख्या की बात किया जाए तो उपनिषद की जो संख्या है वो 108 मानी गई है। कितनी मानी गई है? 108 मानी गई है। इसके बाद अगर बात करते हैं तो ऋग्वेद के ब्राह्मण जो है ऐतरेय कौशिक की हैं, ऋग्वेद के आरण्यक ऐतरेय कौशिक की हैं, ऋग्वेद के उपनिषद भी ऐतरेय कौशिक की हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सामवेद की बात करते हैं तो यह उत्तर वैदिक ग्रंथ है जिसका अर्थ है गायन। सामवेद में ऋग्वेद के ही मंत्रों को गायन शैली में गाया गया है। इस संगीत प्रधान ग्रंथ से ही संगीत के सात स्वर सा रे ग म प ध नी संबंधित हैं। क्या संबंधित है? ध्यान रखना है कि संगीत प्रधान ग्रंथ से ही संगीत के सात स्वर सा रे ग म प ध नी, यानी अगर देखा जाए तो संगीत के जनक के रूप में सामवेद को ही जाना जाता है कि संगीत ये सात स्वरों का जनक कौन सा है, तो सामवेद है। इसके साथ साथ अगर बात किया जाए तो छांदोग्य उपनिषद जो सामवेद का उपनिषद है, छांदोग्य उपनिषद में तीन आश्रम की चर्चा की गई है। ब्रह्मचर्य की चर्चा है, गृहस्थ की चर्चा है और वानप्रस्थ आश्रम की चर्चा है। यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो देवकी पुत्र कृष्ण, उद्दालक आरुणि संवाद, तत्वमसि अहम ब्रह्मास्मि, ये सब चर्चाएँ इसी से संबंधित है, याद रखिएगा।
जस्ट इसके बाद आ, अगले टॉपिक पे आते हैं इसी में। तो यजुर्वेद की अगर बात किया जाए तो यजुर्वेद में यज्ञ संबंधित कर्मकांडों का वर्णन किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है कि कर्मकांड यज्ञ से संबंधित यजुर्वेद है। एकमात्र वेद ऐसा है जो गद्य और पद्य दोनों में है, वो आपका यजुर्वेद ही है। गद्य पद्य दोनों में जो मौजूद है वो यजुर्वेद है, ये भी आपको ध्यान रखना है। साथ में अगर देखा जाए तो यजुर्वेद, ब्राह्मण, शतपथ, तैतरीय ये सब चीज़ें हैं। शतपथ ब्राह्मण में ही पुरुरवा और उर्वशी संवाद दिया गया है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिल्कुल आपको ध्यान रखना है कि पुरुरवा और उर्वशी संवाद की अगर बात किया जाए या जल प्लावन की कथा की बात किया जाए, जैसा माना जाता है कि जल प्लावन हुआ जिससे पृथ्वी पूरी, पूरा जो वैभव है वो सब कुछ नष्ट हो गया था, फिर से नए सिरे से जीवन हुआ, तो इसकी कथा शतपथ ब्राह्मण में ही मिलती है। इसके बाद अगर आगे चलते हैं तो कठ उपनिषद में नचिकेता यम संवाद है, ये भी ध्यान रखना है। कठ उपनिषद में नचिकेता का और यम का संवाद दिया हुआ है, ये बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। से अगर श्वेताश्वतर उपनिषद में चर्चा की बात किया जाए तो सबसे पहली बार भक्ति शब्द का उल्लेख आपका श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है। हालाँकि भारत में भक्ति संप्रदाय की अगर विकास की बात किया जाए तो दक्षिण भारत से मानी जाती है, लेकिन अगर भक्ति शब्द का पहली बार चर्चा की या उल्लेख की बात किया जाए तो याद रखिएगा वो वह श्वेताश्वतर उपनिषद में दिया गया है, तो बिल्कुल इसे ध्यान रखना है। इसके बाद आगे चलते हैं, तो आगे अगर हम चल रहे हैं तो अथर्ववेद की बात करते हैं। मैंने बताया कि अथर्ववेद पूरी तरीके से जादू टोना, साप, वशीकरण, इन सभी चीज़ों से संबंधित है और इन्हीं सारी चीज़ों की चर्चा यहाँ पर की गई है। अथर्ववेद में अगर देखा जाए तो मगध, अंग आदि राज्य, सभा एवं समिति, प्रजापति की दो पुत्रियाँ, इन सभी चीज़ों का उल्लेख है। बिल्कुल ये भी ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है कि अगर यहाँ पर बात करें कि सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहाँ कहा गया है, तो यह चर्चा आपके अथर्ववेद में ही मिलती है। साथ में अथर्ववेद एक ऐसा, अगर इसके ब्राह्मण यहाँ पर चर्चा की बात किया जाए, अथर्ववेद एक ऐसा वेद है जहाँ पर आयुर्वेद की भी चर्चा मिलती है, ठीक है, शादी विवाह आदि की भी, जादू टोना, वशीकरण, मंत्र आदि की भी चर्चा मिलती है, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं तो मुंडक उपनिषद में चर्चा जो है सत्यमेव जयते की है, यह भी याद रखिएगा सत्यमेव जयते कहाँ से लिखा लिया गया है, तो मुंडक उपनिषद से लिया गया है। मुंडक उपनिषद में ही सत्यमेव जयते का उल्लेख है, जो भारत में एक तरीके से टैगलाइन के रूप में यूज़ किया जाता है भारत सरकार द्वारा, ये भी ध्यान रखिएगा सत्यमेव जयते।
जस्ट इसके बाद बात करते हैं वैदिकोत्तर साहित्य की, वैदिक के बाद के साहित्य की। तो वेदांग हैं, ठीक है। वेदांग की अगर बात किया जाए तो वेदों को सही ढंग से समझने के लिए वेदांगों की रचना की गई है। शिक्षा, शुद्ध उच्चारण हेतु स्वर विज्ञान, कल्प कर्मकांड एवं सामाजिक नियमों से संबंधित ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर कल्प के तीन भाग माने गए हैं। स्रोत सूत्र, श्रौत सूत्र में यज्ञों से संबंधित चीज़ों के बारे में कहा गया है। गृह सूत्र में गृह संबंधित कर्मकांडों से के संबंध में चर्चा किया गया है। और यहाँ पर याद रखिएगा, जो हिंदू धर्म में सोलह संस्कार और आठ प्रकार के विवाह की चर्चा है वह गृह सूत्र में ही है, ठीक है। तो सोलह संस्कार और आठ प्रकार के विवाह की चर्चा की अगर बात किया जाए तो आपके इसी गृह सूत्र से संबंधित है। बिल्कुल भी याद रखना है, पूरी तरीके से ध्यान रखना है, भूलना नहीं है। अब इन सोलह संस्कारों में सबसे प्रमुख संस्कार है गर्भाधान संस्कार, यानी जब गर्भधारण किया जाता है, माँ के द्वारा गर्भधारण किया जाता है तो उसे गर्भाधान संस्कार कहते हैं, यानी जन्म से संबंधित हो गया। ग्यारहवां जो है उपनयन संस्कार है, यानी शिक्षा प्रारंभ करने से पहले बच्चे का उपनयन संस्कार किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा समावर्तन संस्कार की बात किया जाए तो शिक्षा प्राप्ति के पश्चात और गृहस्थ आश्रम में प्रवेश से पहले समावर्तन संस्कार है। और मृत्यु के बाद जो अंत्येष्टि प्रक्रिया की जाती है वो आपका अंत्येष्टि संस्कार के रूप में जाना जाता है। तो इन सोलह संस्कारों का उल्लेख पूरी तरीके से आपके कहाँ पर है, तो यह ध्यान रखना है कि गृह सूत्र में है, ये बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। साथ में हमारे धर्मशास्त्रों में अगर बात किया जाए तो चार प्रवाह, चार प्रकार के जो विवाह है वो श्रेष्ठ विवाह की श्रेणी में आते हैं, यानी उन्हें उत्तम विवाह की श्रेणी में रखा गया है, उन्हीं को मान्यता भी दी गई है। उन्हीं में से आज भी एक प्रचलन है जो सार्वभौमिक रूप से अगर भारत के अंदर बात किया जाए तो उसे बेहतर माना जाता है। इसके अलावा चार प्रकार के ऐसे विवाह हैं जिन्हें मान्यता नहीं मिली हुई है और वो पहले भी आ, अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता था उन्हें, और आज भी कहीं ना कहीं उसे अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता है समाज के द्वारा। तो एक बार उन विवाहों पर चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहला है ब्रह्म विवाह। ब्रह्म विवाह सबसे उत्तम प्रकार का विवाह माना जाता है और यह सबसे ज़्यादा प्रचलित है। यहाँ तक कि कह सकते हैं कि ब्रह्म विवाह ही आज के समय में जो सामाजिक बंधनों से बंधा हुआ विवाह है वह ब्रह्म विवाह का ही एक रूप है। तो याद रखना है कि ब्रह्म विवाह का ही एक रूप है जो वर्तमान में प्रचलित है। इसके बाद अगर बात किया करते हैं हम ब्रह्म विवाह के बाद अगर चर्चा किया जाए तो ब्रह्म विवाह में होता क्या है कि इसमें पिता जो है वर को अपने घर बुलाकर कन्या को सौंपता है। निश्चित रूप से आज भी देखते हैं हम समाज में कि बारात जाती है लड़की के यहाँ और पिता फिर कन्यादान करता है लड़की का पिता, और वर को वो अपनी लड़की सौंपता है तो एक तरीके से वो ब्रह्म विवाह ही है। ठीक है, याद रखिएगा, ये आधुनिक विवाह का रूप भी है। इसके बाद दैव विवाह की बात किया जाए तो इस विवाह रूप में यज्ञ करने वाले ब्राह्मण को कन्या सौंप दिया जाता था पहले, यानी जो यज्ञ करवाता था ब्राह्मण उसी को कन्या सौंप देते थे जो लोग होते थे राजा महाराजा ने, तो ये दैव विवाह के रूप में जाना गया। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो आपका आर्ष विवाह है। आर्ष विवाह पर अगर हम चर्चा करते हैं तो इसमें कन्या के पिता जो है धर्म कार्य हेतु वर पक्ष से एक जोड़ी गाय बैल लेता था। अब देखिए यहाँ पर पहले जो है लड़की का पिता जो है, कन्या का पिता जो है वर पक्ष से एक जोड़ी गाय बैल लेता था और इसे आर्ष विवाह के रूप में जाना जाता है। लेकिन आज हमारा समाज ऐसा हो गया है कि हम सब देखते हैं कि <clears throat> पूरी तरीके से चारों तरफ अगर देखा जाए तो दहेज काफ़ी तेज़ी से प्रचलित हो रहा है, जो लड़के वाले मांगते रहते हैं। हालांकि वो गलत है, लेकिन अब आप सब लोग क्या सोचते हैं, आप क्या सब विचार करते हैं, वो अलग बात है। इसके बाद आर्ष विवाह के बाद अगर बात करें प्रजापत्य विवाह, इसमें पिता वर से कर्तव्य निर्वहन का वचन लेता था, यानी पिता जो है लड़के से कहता था कि आप बेहतर कार्य करेंगे, मेरी लड़की को हमेशा खुश रखेंगे, सुरक्षा प्रदान करेंगे, ध्यान रखेंगे, इत्यादि इत्यादि। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है प्रजापत्य विवाह। तो चार विवाह मैंने बताए जो बेहतर माने जाते थे, ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, आर्ष विवाह और प्रजापत्य विवाह। इसमें ब्रह्म विवाह जरूर ध्यान रखिएगा, ये आधुनिक रूप में भी है। <clears throat> उपरोक्त विवाह के अलावा चार मैंने ऐसे बताया जो शास्त्र सम्मत नहीं थे, जैसे गंधर्व विवाह, प्रेम विवाह जो आज के समय में बहुत ज़्यादा प्रचलन में चल रहा है तेज़ी से, असुर विवाह, खरीद करके विवाह की किसी लड़की को आपने खरीद लिया और विवाह कर लिया, राक्षस विवाह, अपहरण करके यानी एक तरीके से उसे किडनैप करके जो विवाह किया जा सकता था तो वो राक्षस विवाह था, और पैशाच विवाह जो अपराध की श्रेणी में वर्तमान में माना जाता है, यानी ज़बरदस्ती या बलात्कार के द्वारा, रेप के द्वारा विवाह किया जाए तो उसे पैशाच विवाह कहा जाता था। तो ये चारों विवाह प्रचलन में नहीं थे और इन्हें अच्छा नहीं माना जाता था, आज भी समाज इन्हें कहीं ना कहीं गलत मानता है। इसके बाद व्याकरण से संबंधित कुछ ग्रंथों की बात कर लेते हैं, जैसे पाणिनि का अष्टाध्यायी हो गया, सबसे प्राचीन ग्रंथ है, बिल्कुल ध्यान रखना है कि यह व्याकरण का सबसे प्राचीन ग्रंथ माना जाता है, इसे इसे बिल्कुल भी आपको नहीं भूलना है कि अगर बात किया जाए तो व्याकरण का सबसे प्राचीन ग्रंथ के रूप में हम किसे मानते हैं, पाणिनि के अष्टाध्यायी को मानते हैं। चौथी सदी ईसा पूर्व का यह ग्रंथ है। इसके बाद पतंजलि का महाभाष्य की बात किया जाए, पतंजलि का महाभाष्य है, ठीक है, यहाँ पर महाकाव्य लिखा हुआ है तो महाभाष्य कर लीजिएगा। साथ में पाणिनि के अष्टाध्यायी पर टीका और भाष्य है, ध्यान रखिएगा। कात्यायन का वार्तिक हो गया, निरुक्त का व्युत्पत्ति शास्त्र हो गया, ये सब इंपॉर्टेंट आपके व्याकरण ग्रंथ हो गए। इसके बाद ज्योतिष की अगर बात किया जाए तो ग्रह नक्षत्र आदि के भविष्यवाणी से संबंधित जो ग्रंथ थे, जैसे लगध मुनि का वेदांग ज्योतिष हो गया, ज्योतिष का प्रथम ग्रंथ माना जाता है। बिल्कुल ध्यान रखना है कि लगध मुनि का जो वेदांग ज्योतिष है वो ज्योतिष का प्रथम ग्रंथ माना जाता है। <clears throat> अभी तक के वीडियो में आपको बिल्कुल लग रहा होगा कि चीज़ें बेहतर चल रही हैं। वीडियो स्किप नहीं करिएगा, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और इसमें सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं। <clears throat> इस पीडीएफ फाइल को टाइप करवा के मैंने पीडीएफ में कन्वर्ट किया है। इसे आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसे कहीं से भी आपको गड़बड़ नहीं करना है, पूरा वीडियो आपको देखना है, ठीक है। तो चलिए इसके बाद बात करते हैं, अगर देखा जाए तो उपवेद की अगर बात करते हैं तो वेदों के विस्तार देने के लिए उपवेदों की रचना हुई। ऋग्वेद का जो उपवेद है वो आयुर्वेद है, सामवेद का गंधर्ववेद है, यजुर्वेद का धनुर्वेद है और अगर बात किया जाए तो अथर्ववेद का शिल्पवेद है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद स्मृतियों की चर्चा की जाए तो ये सामाजिक आचार से संबंधित है, इस कारण इन्हें कानून ग्रंथ भी कहा जाता है। बिल्कुल याद रखना है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि कानून ग्रंथ के रूप में किसे जाना जाता है तो स्मृतियों को जाना जाता है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान रखना है कि कानून ग्रंथ के रूप में किसे जानते हैं, स्मृतियों को जाना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। साथ में अगर बात करते हैं तो सबसे प्रमुख एवं प्रामाणिक प्राचीन ग्रंथ के रूप में मनुस्मृति को जाना जाता है। मनुस्मृति सबसे प्राचीन भी है, सबसे प्रामाणिक भी है, इसे बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। इसके साथ साथ अगर बात करते हैं हम तो सामान्य रूप में आगे आइए तो मानव शास्त्र का इसे धर्म ग्रंथ भी कहा जाता है, मानव धर्मशास्त्र भी कहते हैं इसे मनुस्मृति को, यह भी आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं तो यहाँ पर देखिए याज्ञवल्क्य स्मृति के बारे में दिया गया है। याज्ञवल्क्य स्मृति पर अगर चर्चा किया जाए तो सर्वप्रथम स्त्रियों को संपत्ति का अधिकार देने की बात करता है। बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखने गया यहाँ पर कि स्त्रियों को संपत्ति का अधिकार देने की बात कौन सी स्मृति करता है तो याज्ञवल्क्य स्मृति करता है। ये आपको ध्यान रखना है कि याज्ञवल्क्य स्मृति में ही स्त्रियों को संपत्ति देने की चर्चा की जाती है सबसे पहली बार। इसके बाद यहीं पर देखिएगा कि नारद स्मृति पर अगर बात किया जाए तो नारद स्मृति स्त्रियों के पुनर्विवाह की चर्चा कर रहा है, नियोग प्रथा की चर्चा करता है। यानी नारद स्मृति में ही नियोग प्रथा और स्त्रियों के पुनर्विवाह की चर्चा की गई है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद विष्णु स्मृति जो है गद्य में दिया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। देवल स्मृति की बात करें तो मुस्लिम धर्म में परिवर्तित हिंदुओं को पुनः हिंदू धर्म में वापस लाने के लिए यह नियम दिया गया है देवल स्मृति में।
इसके बाद आते हैं पुराण पर। तो प्राचीन आख्यान, पुराण का अर्थ होता है कि प्राचीन रूप से व्याख्या या आख्यान। इसके बाद इसमें मुख्यतः प्राचीन वंशावलियों का विवरण है। बिल्कुल इसे भी ध्यान रखना है कि प्राचीन वंशावलियों का एक तरीके से इतिहास के बारे में जानकारी देने का कार्य करता है पुराण। और इसका जो रचना काल है वो गुप्त काल से संबंधित है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा एग्जाम में कि पुराणों का जो संबंध है अगर उसकी चर्चा किया जाए तो वो गुप्त काल से संबंधित है, तो इसे भी ध्यान रखना रखना है। इसके बाद इनकी संख्या 18 मानी गई है, पुराणों की संख्या 18 है, जबकि उपनिषदों की संख्या की अगर बात किया जाए तो 108 है। बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा कि आपके पुराण कितने हैं, तो 18 हैं। उपनिषद कितने हैं, तो 108 उपनिषद दिए गए हैं। और सबसे प्राचीन अगर पुराण की बात किया जाए तो वो मत्स्य पुराण है, ये ध्यान रखना है। विष्णु पुराण में भारत के भौगोलिक अवस्थिति पर चर्चा किया गया है, यानी भारत की स्थिति की चर्चा विष्णु पुराण में किया गया है, ये ध्यान रखना है। इसके बाद रामायण और महाभारत पर चर्चा कर लेते हैं। तो महाभारत के जो संकलन करता है वो वेदव्यास को माना गया है और अंतिम अंतिम संकलन जो इसका हुआ है वो गुप्त काल में हुआ है, ठीक है। हालांकि इसके विकास को तीन चरणों में देखा जाता है। प्रथम चरण में यह जय संहिता था जिसमें 8800 श्लोक माने गए। आगे चल करके ये चौबीस हजार श्लोक होते हैं जो भारत के रूप में जाना जाता है। और जबकि तृतीय चरण में इसमें एक लाख श्लोक हो जाते हैं जब ये शत सहस्त्र संहिता यानी महाभारत के रूप में जाना जाता है। यहाँ पर जो आपको ध्यान रखना वो ये सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि शुरुआत में इसे जय संहिता कहा जाता था और बाद में इसमें एक लाख श्लोक हो गए और इसमें कुल अट्ठारह पर्व हैं। ये आपको ध्यान रखना है कितने पर्व हैं, अठारह पर्व या अध्याय हैं। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि अट्ठारह पर्व या अध्याय इसमें मौजूद हैं। अब छठे पर्व में अगर देखा जाए तो भीष्म पर्व है जिसमें भगवत गीता है। The most important point of this that Bhagavad Gita is given in six chapter, यानी छठे पर्व छठे अध्याय में ही भगवत गीता का उल्लेख किया गया है और भगवत गीता में ही अवतारवाद की पहली चर्चा मिलती है, यानी यह कहा जाता है कि आत्मा का पुनर्जन्म होता है, अवतारवाद की चर्चा की गई है भगवत गीता में। अब इसके बाद सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट हैं, इन पर अगर चर्चा किया जाए तो अगर देखा जाए तो तमिल भाषा में महाभारत का पहला अनुवाद करने वाले पेरुंदेवनार ने <coughs> अपना उल्लेख किया। यानी पेरुन देवनार ने सबसे पहली बार तमिल भारत भाषा में महाभारत का अनुवाद किया और भारतम नाम रखा। क्या नाम रखा? भारतम नाम से किया। ये भी याद रखिएगा, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पेरुन देवनार ने भारतम नाम से महाभारत का अनुवाद किया तमिल भाषा में, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसके अलावा बंगला में महाभारत का पहला अनुवाद जो है काशीराम दास ने किया था। बंगला भाषा में महाभारत का पहला अनुवाद किसने किया? काशीराम दास ने किया। और बंगला में भगवत गीता का अनुवाद मालधर बसु ने किया। ये भी ध्यान रखिएगा कि राम बंगला में भगवत गीता का अनुवाद मालधर बसु ने किया। ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं रामायण पर। रामायण पर अगर चर्चा किया गया तो इसे आदि महाकाव्य कहा जाता है। इसके रचयिता वाल्मीकि को कहा जाता है, जो आदि कवि के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, जस्ट इसके बाद यहाँ पर इसका संकलन की अगर बात किया जाए तो चौथी शताब्दी ईस्वी यानी गुप्त काल में हुआ अंतिम संकलन ऐसा माना जाता है। हालांकि रचना काल में काफ़ी ज़्यादा विवाद भी है। इसकी भी प्रक्रिया अगर देखा जाए तो तीन चरणों में, प्रथम, द्वितीय और तृतीय चरणों में होती है। चौबीस हज़ार पद इसमें माने जाते हैं। रामायण का जो तमिल भाषा में अनुवाद हुआ वो कंबन ने किया, रामावतम या रामायणम के रूप में। किसने किया? कंबन ने किया। बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि रामायण का अनुवाद कंबन ने किया है और अगर महाभारत का अनुवाद बंगला भाषा में करें तो काशीराम दास ने किया है। तो ये दोनों ध्यान रखिएगा। रामायण का बंगला में पहला अनुवाद अगर बात किया जाए तो कृतिवास ने किया है और रामायण का बंगला में अनुवाद अगर काशी रामदास ने किया, तमिल अनुवाद महाभारत का पेरुन देवनार ने किया। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखना है। तो आज यहीं तक रखते हैं, इसके बाद नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। ठीक है, पीडीएफ फाइल में ही अगली क्लास इसकी आएगी। तो अगर आपको ये वीडियोस अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन क्लिक करें जिससे आगामी वीडियो आपको प्राप्त हो सके। साथ में लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसे लगा। नेक्स्ट वीडियो आप कितना जल्दी मुझसे चाहते हैं। ठीक है, एक बार आप रिवाइज ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Have a good luck, bye bye.